C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा आठ की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ।
ये है अध्याय पाँच, आंकड़ों का प्रबंधन। पृष्ठ संख्या तिहत्तर से लेकर पृष्ठ संख्या चौरानवे तक। आइए सुनते हैं अध्याय पाँच, आंकड़ों का प्रबंधन। पृष्ठ संख्या तिहत्तर। पाँच दशमलव एक, सूचनाओं की खोज में। आपके दैनिक जीवन में आपके सम्मुख निम्नलिखित प्रकार की सूचनाएँ आई होंगी। ए, पिछले दस टेस्ट मैचों में एक बल्लेबाज द्वारा बनाए गए कुल रन। बी, पिछले दस एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय मैचों या ओडीआई में एक गेंदबाज द्वारा लिए गए कुल विकेट। सी, आपकी कक्षा के विद्यार्थियों द्वारा गणित के यूनिट टेस्ट में प्राप्त किए गए अंक। डी, आपके मित्रों में से प्रत्येक द्वारा पढ़ी गई कहानियों की पुस्तकों की संख्या इत्यादि। इन सभी स्थितियों में एकत्रित की गई सूचनाएँ आंकड़े या डेटा कहलाती हैं। आंकड़े प्रायः एक ऐसी स्थिति के संदर्भ में एकत्रित किए जाते हैं जिसका हम अध्ययन करना चाहते हैं। उदाहरणार्थ, एक अध्यापिका की अपनी कक्षा के विद्यार्थियों की औसत ऊंचाई जानने में रुचि हो सकती है। इसे ज्ञात करने के लिए वह अपनी कक्षा के सभी विद्यार्थियों की ऊंचाइयाँ लिखेगी। इन आंकड़ों को एक क्रमबद्ध रूप से संगठित करेगी और तदनुसार उनकी व्याख्या करेगी। कभी-कभी आंकड़ों को यह सुस्पष्ट करने के लिए कि वो क्या निरूपित करते हैं, आलेखीय रूप से या ग्राफिकली निरूपित किया जाता है। क्या आपको उन विभिन्न प्रकारों के आलेखों के बारे में कुछ याद है जो हमने पिछली कक्षाओं में पढ़े थे? एक एक चित्रालेख या पिक्टोग्राफ। संकेतों का प्रयोग करते हुए आंकड़ों का चित्रीय निरूपण।
एक गाड़ी का चित्र बराबर है सौ कार। एक संकेत सौ कारों को प्रदर्शित करता है। जुलाई, कार के ढाई चित्र बराबर है ढाई सौ। आधी कार का चित्र सौ को आधा व्यक्त करता है। अगस्त, कार के तीन चित्र बराबर है तीन सौ। सितंबर, कार के चार चित्र बराबर है प्रश्नवाचक चिन्ह। एक, जुलाई के महीने में कितनी कारों का उत्पादन हुआ? दो, किस महीने में कारों का अधिकतम उत्पादन हुआ? पृष्ठ संख्या चौहत्तर। दो, एक दंड आलेख या बार ग्राफ। एक समान चौड़ाई के दंडों का प्रयोग करते हुए सूचना का प्रदर्शन, जिसमें दंडों की लंबाइयाँ या ऊंचाइयाँ क्रमशः उनके मानों के समानुपातिक होती हैं। यहाँ पर एक दंड आलेख बना है। इसमें बाईं ओर विद्यार्थियों की संख्या दी गई है जो कक्षा आठ में पढ़ते हैं। ये शून्य से लेकर साढ़े तीन सौ तक बढ़ रही है। प्रत्येक शैक्षिक वर्ष का एक दंड बना हुआ है। 2003 से 4 100 विद्यार्थी 2004 से 5 200 विद्यार्थी 2005 से 6 250 विद्यार्थी 2006 से 7 300 विद्यार्थी 2007 से 8 साढ़े तीन सौ विद्यार्थी। दंड की लंबाई प्रत्येक श्रेणी की मात्रा दर्शाती है। दंड समान चौड़ाई के हैं और दो क्रमागत दंडों के बीच में समान दूरी रखी गई है। एक, इस दंड आलेख द्वारा क्या सूचना दी गई है? दो, किस वर्ष में विद्यार्थियों की संख्या में अधिकतम वृद्धि हुई? तीन, किस वर्ष में विद्यार्थियों की संख्या अधिकतम है? चार, बताइए कि यह सत्य है या असत्य। 2005 से 6 में विद्यार्थियों की संख्या 2003 से 4 की संख्या की दुगनी है। तीन, द्विदंड आलेख या फिर डबल बार ग्राफ। आंकड़ों के दो समूहों को एक साथ दर्शाने वाला दंड आलेख।
यहाँ पर बाईं ओर एक विद्यार्थी द्वारा प्राप्त किए गए अंक दिए गए हैं। यह शून्य से अस्सी तक हैं। नीचे की तरफ़ विषय लिखे गए हैं। सफ़ेद दंड 2005 से 6 दर्शाता है, काला दंड 2006 से 7 दर्शाता है। गणित में सफ़ेद दंड 30 की संख्या तक जा रहा है और काला दंड 60। सामाजिक विज्ञान में सफ़ेद दंड 50 की संख्या तक जा रहा है और काला दंड 55। विज्ञान में सफ़ेद दंड 45 की संख्या तक जा रहा है और काला दंड 50। अंग्रेज़ी में सफ़ेद दंड 50 की संख्या तक जा रहा है और काला दंड 45। हिंदी में दोनों दंड बराबर 60 की संख्या तक जा रहे हैं। एक, इस द्विदंड आलेख द्वारा क्या सूचना दी गई है? दो, किस विषय में विद्यार्थी के प्रदर्शन में सबसे अधिक सुधार हुआ है? तीन, किस विषय में प्रदर्शन में गिरावट आई है? चार, किस विषय में प्रदर्शन समान रहा है? पृष्ठ संख्या पचहत्तर। सोचिए, चर्चा कीजिए और लिखिए। यदि हम एक दंड आलेख के दंडों में से किसी एक की स्थिति बदल दें तो क्या प्रदर्शित जानकारी में कोई बदलाव या परिवर्तन होगा? क्यों? प्रयास कीजिए। दी गई सूचना को निरूपित करने के लिए एक उपयुक्त आलेख खींचिए। एक, यहाँ पर एक सारणी बनी हुई है जिसमें महीना और बेची गई गाड़ियों की संख्या दी गई है। जुलाई हजार, अगस्त पंद्रह सौ, सितंबर पंद्रह सौ, अक्टूबर दो हजार, नवंबर ढाई हजार, दिसंबर पंद्रह सौ। दो, यहाँ पर एक सारणी बनी हुई है। इसमें चार स्तंभ और दो पंक्तियाँ हैं। पहले स्तंभ में बच्चों की संख्या जिन्हें पसंद है, दूसरा स्तंभ स्कूल ए, तीसरा स्तंभ स्कूल बी, चौथा स्तंभ स्कूल सी।
पहली पंक्ति, पैदल चलना चालीस, पचपन, पंद्रह। दूसरी पंक्ति, साइकिल चलाना पैंतालीस, पच्चीस, पैंतीस। तीन, आठ सर्वश्रेष्ठ क्रिकेट टीमों द्वारा ओडीआई में जीतने का प्रतिशत। यहाँ पर तीन स्तंभ दिए गए हैं। पहला स्तंभ टीम, दूसरा स्तंभ चैंपियन ट्रॉफी से वर्ल्ड कप 2006 तक, तीसरा स्तंभ 2007 में पिछले 10 ओडीआई। पहली पंक्ति दक्षिण अफ्रीका पिछहत्तर प्रतिशत, अठहत्तर प्रतिशत। दूसरी पंक्ति ऑस्ट्रेलिया इकसठ प्रतिशत, चालीस प्रतिशत। तीसरी पंक्ति श्रीलंका चौवन प्रतिशत, अड़तीस प्रतिशत। चौथी पंक्ति न्यूजीलैंड सैंतालीस प्रतिशत, पचास प्रतिशत। पांचवी पंक्ति इंग्लैंड छियालीस प्रतिशत, पचास प्रतिशत। छठी पंक्ति पाकिस्तान पैंतालीस प्रतिशत, चौवालीस प्रतिशत। सातवीं पंक्ति वेस्ट इंडीज चौवालीस प्रतिशत, तीस प्रतिशत। आठवीं पंक्ति भारत तिरतालीस प्रतिशत, छप्पन प्रतिशत। पाँच दशमलव दो आंकड़ों का संगठन, ऑर्गेनाइजिंग डेटा। प्रायः हमें उपलब्ध आंकड़े असंगठित रूप में प्राप्त होते हैं, जिन्हें यथाप्रत आंकड़े या रॉ डेटा कहा जाता है। अर्थपूर्ण निष्कर्ष निकालने के लिए हमें आंकड़ों को एक क्रमबद्ध रूप में संगठित करने की आवश्यकता होती है। उदाहरणार्थ, विद्यार्थियों के एक समूह से उनके मनपसंद विषयों के बारे में पूछा गया। इसके परिणामों की सूची नीचे दी गई है। कला, गणित, विज्ञान, अंग्रेजी, गणित, कला, अंग्रेजी, गणित, अंग्रेजी, कला, विज्ञान, कला, विज्ञान, विज्ञान, गणित, कला, अंग्रेजी, कला, विज्ञान, गणित, विज्ञान, कला। कौन सा विषय सबसे अधिक पसंद किया गया और कौन सा विषय सबसे कम पसंद किया गया? पृष्ठ संख्या छिहत्तर।
आकस्मिक रूप से लिखी गई रुचियों या पसंदों को देखकर इस प्रश्न का उत्तर देना सरल नहीं है। हम मिलान चिन्हों या टैली मार्क्स का प्रयोग करते हुए इन आंकड़ों को सारणी पाँच दशमलव एक के रूप में व्यवस्थित करते हैं। सारणी पाँच दशमलव एक। इस सारणी में तीन स्तंभ हैं। विषय, मिलान चिन्ह, विद्यार्थियों की संख्या। पहली पंक्ति, कला, चार खड़ी रेखाओं पर तिरछी रेखा, दो खड़ी रेखाएँ। सात। दूसरी पंक्ति, गणित, चार खड़ी रेखाओं पर तिरछी रेखा। पाँच। तीसरी पंक्ति, विज्ञान, चार खड़ी रेखाओं पर एक तिरछी रेखा, एक खड़ी रेखा। छह। चौथी पंक्ति, अंग्रेज़ी, चार खड़ी रेखाएँ, चार। प्रत्येक विषय के सम्मुख लिखी मिलान चिन्हों की संख्या से हम विशिष्ट विषय को पसंद करने वाले विद्यार्थियों की संख्या प्राप्त करते हैं। यह संख्या उस विषय की बारंबारता या फ्रीक्वेंसी कहलाती है। किसी प्रविष्टि बारंबारता वह संख्या है जितनी बार वह प्रविष्टि आंकड़ों में आती है। सारणी पाँच दशमलव एक से अंग्रेज़ी को पसंद करने वाले विद्यार्थियों की बारंबारता चार है। गणित को पसंद करने वाले विद्यार्थियों की बारंबारता पाँच है। उपरोक्त रूप से बनाई गई सारणी एक बारंबारता बंटन सारणी या फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल कहलाती है, क्योंकि इससे पता चलता है कि एक प्रविष्टि कितनी बार आई है। प्रयास कीजिए। एक, विद्यार्थियों के एक समूह से यह बताने को कहा गया कि वे किस पशु को सबसे अधिक घर में पालना पसंद करेंगे। इसके परिणाम नीचे दिए गए हैं। कुत्ता, बिल्ली बिल्ली, मछली, बिल्ली, खरगोश, कुत्ता, बिल्ली, खरगोश, कुत्ता, बिल्ली, कुत्ता कुत्ता कुत्ता, बिल्ली, गाय, मछली, खरगोश, कुत्ता, बिल्ली कुत्ता, बिल्ली बिल्ली, कुत्ता, खरगोश, बिल्ली, मछली, कुत्ता। उपरोक्त के लिए एक बारंबारता बंटन सारणी बनाइए।
पाँच दशमलव तीन आंकड़ों का वर्गीकरण। विषयों की पसंद से संबंधित आंकड़े प्रत्येक प्रविष्टि के अनेक बार आने को दर्शाते हैं। उदाहरणार्थ, कला को सात विद्यार्थी पसंद करते हैं, गणित को पाँच विद्यार्थी पसंद करते हैं, इत्यादि। सारणी पाँच दशमलव एक। इस सूचना को आलेखीय रूप से एक चित्रालेख या एक दंड आलेख द्वारा प्रदर्शित किया जा सकता है, परंतु कभी-कभी हमें बड़े आंकड़ों के साथ कार्य करना पड़ता है। उदाहरणार्थ, कक्षा आठ के साठ विद्यार्थियों द्वारा गणित में प्राप्त किए गए पचास में से निम्नलिखित अंकों पर विचार कीजिए। इक्कीस, दस, तीस, बाईस, तैंतीस, पाँच, सैंतीस, बारह, पच्चीस, बयालीस, पंद्रह, उनतालीस, छब्बीस, बत्तीस, अठारह, सत्ताईस, अट्ठाईस, उन्नीस, उनतीस, पैंतीस, इकतीस, चौबीस, छत्तीस, अठारह, बीस, अड़तीस, बाईस, चौवालीस, सोलह, चौबीस, दस, सत्ताईस, उनतालीस, अट्ठाईस, उनचास, उनतीस, बत्तीस, तेईस, इकतीस, इक्कीस, चौंतीस, बाईस, तेईस, छत्तीस, चौबीस, छत्तीस, तैंतीस, सैंतालीस, अड़तालीस, पचास, उनतालीस, बीस, सात, सोलह, छत्तीस, पैंतालीस, सैंतालीस, तीस, बाईस, सत्रह। पृष्ठ संख्या सतहत्तर। यदि हम प्रत्येक प्रेक्षण के लिए एक बारंबारता बंटन सारणी बनाएँ तो वह बहुत लंबी होगी। अतः हम सुविधा के लिए प्रेक्षणों के कुछ समूह या वर्ग बनाते हैं, जैसे शून्य से दस, दस से बीस इत्यादि, तथा प्रत्येक समूह या वर्ग में आने वाले प्रेक्षणों की संख्या के आधार पर एक बारंबारता बंटन या फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन प्राप्त करते हैं। इस प्रकार उपरोक्त आंकड़ों के लिए बारंबारता बंटन सारणी निम्नलिखित हो सकती है।
सारणी पाँच दशमलव दो। इस सारणी में तीन स्तंभ हैं। समूह, मिलान चिन्ह, बारंबारता। पंक्ति एक, शून्य से दस, दो खड़ी डंडियाँ, दो। पंक्ति दो, दस से बीस, चार खड़ी डंडियों पर तिरछी डंडी, चार खड़ी डंडियों पर तिरछी डंडी, दस। पंक्ति तीन, बीस से तीस, चार खड़ी डंडियों पर तिरछी डंडी, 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 एक खड़ी डंडी। पंक्ति चार, तीस से चालीस, चार खड़ी डंडियों पर तिरछी डंडी, चार खड़ी डंडियों पर तिरछी डंडी, चार खड़ी डंडियों पर तिरछी डंडी, चार खड़ी डंडियाँ। उन्नीस। पंक्ति पाँच, चालीस से पचास, चार खड़ी डंडियों पर तिरछी डंडी, दो खड़ी डंडियाँ, सात। पंक्ति छह, पचास से साठ, एक खड़ी डंडी, एक। पंक्ति सात, योग साठ। उपरोक्त प्रकार से प्रस्तुत आंकड़े वर्गीकृत आंकड़े या ग्रुप्ड डेटा कहलाते हैं तथा प्राप्त बंटन वर्गीकृत बारंबारता बंटन कहलाता है। इससे अर्थपूर्ण निष्कर्ष निकालने में सहायता मिलती है, जैसे एक, अधिकांश विद्यार्थियों ने 20 और 40 के बीच अंक प्राप्त किए हैं। दो, आठ विद्यार्थियों ने 50 में से 40 से अधिक अंक प्राप्त किए हैं। समूहों शून्य से 10, 10 से 20, 20 से 30 इत्यादि में से प्रत्येक एक वर्ग अंतराल या क्लास इंटरवल या संक्षेप में एक वर्ग या क्लास कहलाता है। ध्यान दीजिए कि प्रेक्षण 10 दोनों ही वर्गों शून्य से 10 और 10 से 20 में सम्मिलित है। इसी प्रकार 20 वर्गों 10 से 20 और 20 से 30 दोनों में ही सम्मिलित है।
परंतु एक प्रेक्षण 10 या 20 दोनों वर्गों में एक साथ सम्मिलित नहीं हो सकता। इससे बचने के लिए हम यह परिपाटी अपनाते हैं कि उभयनिष्ठ प्रेक्षण उच्चतर वर्ग में सम्मिलित होगा, अर्थात प्रेक्षण 10 वर्ग अंतराल 10 से 20 में सम्मिलित है, शून्य से 10 में नहीं। इसी प्रकार 20 वर्ग अंतराल 20 से 30 में सम्मिलित है, 10 से 20 में नहीं। वर्ग अंतराल 10 से 20 में 10 निम्न वर्ग सीमा या लोअर क्लास लिमिट कहलाती है तथा 20 ऊपरी या उच्च वर्ग सीमा या अपर क्लास लिमिट कहलाती है। इसी प्रकार वर्ग अंतराल 20 से 30 में 20 निम्न वर्ग सीमा है तथा 30 उच्च वर्ग सीमा है। ध्यान दीजिए कि वर्ग अंतरालों शून्य से 10, 10 से 20, 20 से 30 इत्यादि में से प्रत्येक की उच्च वर्ग सीमा और निम्न वर्ग सीमा का अंतर बराबर है। इस स्थिति में 10 ऊपरी या उच्च वर्ग सीमा और निम्न वर्ग सीमा का यह अंतर वर्ग अंतराल की चौड़ाई या विड्थ या माप या साइज़ कहलाती है। पृष्ठ संख्या 78। प्रयास कीजिए। एक, निम्नलिखित बारंबारता बंटन सारणी का अध्ययन कीजिए और उसके नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। सारणी पांच दशमलव तीन। इस सारणी में दो स्तंभ हैं। पहला स्तंभ है वर्ग अंतराल रुपयों में दैनिक आय। दूसरा स्तंभ है बारंबारता श्रमिकों की संख्या। 100 से 125, 45, 125 से 150, 25, 150 से 175, 55, 175 से 200, 125, 200 से 225, 140, 225 से 250, 55, 250 से 275, 35, 275 से 300, 50, 300 से 325, 20, योग 550। एक, वर्ग अंतरालों की माप क्या है? दो, किस वर्ग की सबसे अधिक बारंबारता है? तीन, किस वर्ग की सबसे कम बारंबारता है? चार, वर्ग अंतराल 250 से 275 की उच्च सीमा क्या है? पाँच, किन दो वर्गों की बारंबारता एक ही है? दो, अंतरालों 30 से 35, 35 से 40 इत्यादि का प्रयोग करते हुए एक कक्षा के 20 विद्यार्थियों के भारों केजी में के निम्नलिखित आंकड़ों के लिए एक बारंबारता बंटन सारणी बनाइए। 40, 38, 33, 48, 60, तिरपन, इकतीस, छियालीस, चौंतीस, छत्तीस, उनचास, इकतालीस, पचपन, उनचास, पैंसठ, बयालीस, चौवालीस, सैंतालीस, अड़तीस, उनतालीस। अभी आप सुन रहे थे कक्षा आठ की गणित की ध्वनि पुस्तक का पाठ। वाचन स्वर आकाश आहूजा, तकनीकी समन्वयक बटलैंग लिंगडो, तकनीकी सहायक मयंक कुमार, निर्माण सहयोग रुचि शर्मा, निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.